नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Fantasy Loss Cover के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और वीडियो का थंबनेल देखकर आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि हम किस विषय के ऊपर बात करने वाले हैं। कभी आपका एक खिलाड़ी मिस हो जाता है जिसकी वजह से ग्रैंड लीग मिस कर लेते हैं, कभी कैप्टन वाइस कैप्टन धोखा दे रहे। लेकिन इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अगर आप पूरा देखोगे तो इस चीज़ की तो मैं गारंटी लेता हूँ कि आपका कैप्टन कभी भी फ्लॉप नहीं होगा। कैप्टन का सिलेक्शन करते वक्त हमें कुछ गलतियाँ हैं, उन गलतियों को नहीं करना है और वे गलतियाँ अगर आप सुधारते हैं तो इसी आईपीएल के अंदर आप भी मेगा ग्रैंड लीग जीतेंगे। तो सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं जो ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिखाने वाला फैंटेसी कैसे खेलते हैं, कैसे टीम बनती है, कैसे इन्वेस्टमेंट करनी है, सिर्फ एक ही चैनल है पूरे यूट्यूब के ऊपर, Fantasy Loss Cover. अगर आपको टीम नहीं बनानी आती है तो जिस टीम के साथ मैं खेलता हूँ वो टीम आपको हमारे Telegram चैनल पर मिलती है। Telegram चैनल पर जुड़ने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके ही आपको इस चैनल के ऊपर जुड़ना है, क्योंकि हमारे नाम से यानी कि Fantasy Loss Cover के नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो आपसे पैसे मांगते हैं। तो कोई भी सदस्य है सर्च करके जुड़ने की गलती मत करना। जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उस लिंक के ऊपर क्लिक करके ही आपको इस Telegram चैनल के ऊपर जुड़ना है। यहाँ पर आपको स्मॉल लीग की कंप्लीट टीम मिलती है, सेकंड इनिंग की कंप्लीट टीम मिलती है और एक नया फीचर सिंगल का, वो आपको इस Telegram चैनल के ऊपर उसकी जानकारी दी जाएगी, उसकी भी यहाँ पर टीम मिलती है। कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, किस मैच में कितना पैसा खर्च करना है, कौन सा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, ए टू जेड। अगर आप फैंटेसी से पैसा कमाना चाहते हो तो Fantasy Loss Cover से बेहतर कोई अन्य चैनल आपको मिलने वाला नहीं है। तो सभी के सभी सदस्य दो काम आपको करने हैं। पहला काम इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और दूसरा काम इस Telegram चैनल के ऊपर जुड़ना है। तो आइए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि Dream11 के अंदर जो पहले नंबर पर टीम आती है उसके अंदर कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बनाना है। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि आप जाते हैं बड़े खिलाड़ियों के पीछे, जैसे रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, इन खिलाड़ियों के पीछे जब भी आप जाएंगे तब आप नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि 10 मैचों में से सिर्फ 2 मैचों के अंदर ही आपको ये कप्तानी और उप कप्तानी पारी खेल कर देते हैं। और रोहित शर्मा तो 20 मैचों में 2 मैचों के अंदर जो पहले नंबर पर टीम आती है उसके अंदर कैप्टन या वाइस कैप्टन देखने को मिलता है। तो फैंटेसी के अंदर आपको किसी खिलाड़ी के साथ अगर आप भावना से जुड़े हुए हैं तो आप फैंटेसी के अंदर नहीं जीत पाएंगे। मान लीजिए आप विराट कोहली के फ़ैन हैं, विराट कोहली का मैच है तो आप उसको कैप्टन और वाइस कैप्टन करते हैं तो वो आपको नहीं जिता पाएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन का कैसे सिलेक्शन होता है, चलिए मैं यहाँ पर आपको डेमो के लिए दिखा देता हूँ कि किस तरह से कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन होता है। यहाँ पर आईपीएल का ये मैच उठा लेते हैं हम, कोलकाता और हैदराबाद का ये मैच है। इस मैच के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन होता है। यहाँ पर डेमो के लिए एक टीम बनाकर आपको दिखाता हूँ और उसके बाद में फिर हम कैप्टन और वाइस कैप्टन की यहाँ पर बात करेंगे कि किस तरह से कैप्टन बनाना है और किस तरह से वाइस कैप्टन बनाना है और कौन सी गलतियाँ हमें नहीं करनी है कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते समय। तो ये डेमो के लिए टीम है।
यहाँ से चलिए हम एक डेमो के लिए टीम बना लेते हैं। ये हमारी टीम बन चुकी है। इस टीम के अंदर सभी बड़े बड़े खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर ले लिए हैं। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन का जहाँ तक सवाल है तो यहाँ पर देख सकते हैं सुनील नारायण को 27% लोग कैप्टन बना रहे हैं, लेकिन मैं लिख कर देता हूँ कि इस मैच के अंदर जो पहले नंबर पर टीम आएगी उस टीम के अंदर सुनील नारायण कैप्टन नहीं होगा, कैप्टन नहीं होगा, वाइस कैप्टन नहीं होगा। उसके बाद में अगर दूसरी ओर से अगर हम बात करें वाइस कैप्टन की, तो वाइस कैप्टन आप यहाँ पर जो बड़ा खिलाड़ी है यहाँ पर आप देखेंगे राहुल त्रिपाठी को 12% लोगों ने कैप्टन कर रखा है, वाइस कैप्टन कर रखा है। उसके बाद में एडम मार्करम है, इसको यहाँ पर 9 या 10% लोगों ने कैप्टन या वाइस कैप्टन कर रखा है। तो आप, मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे 27% सुनील सुनील नारायण को यहाँ पर कैप्टन कर रखा है, तो जो पहले नंबर पर, दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें नंबर पर जो मेगा ग्रैंड लीग के अंदर टीम आएगी उस टीम के अंदर सुनील नारायण आपको as a captain, as a vice captain दिखाई नहीं देंगे। कौन से खिलाड़ी होंगे जो ऐसी ऐसे मैच के अंदर कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका निभाते हैं? ऐसे मैच के अंदर नहीं, कोई भी चाहे टी ट्वेंटी का मैच हो, उस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ी रहते हैं जो कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका निभाते हैं। और ये जो फॉर्मूला है ये सिर्फ टी ट्वेंटी के अंदर ही लागू होगा, ओडीआई या टेस्ट के अंदर आपको ट्राई नहीं करना है। और ये फॉर्मूला 101% काम करेगा कैप्टन और वाइस कैप्टन का। तो यहाँ पर अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से और कौन से खिलाड़ी ऐसे मैच के अंदर दावेदारी करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, और वही खिलाड़ी आपको मेगा ग्रैंड लीग जिताते हैं। यहाँ से हम खिलाड़ियों का सिलेक्शन करते हैं, ऑलराउंडर से शुरू कर लेते हैं। आंद्रे रसल को ले लिया है, उसके बाद में टिम साउदी शायद खेलेंगे नहीं, और उसके बाद में यहाँ से अगर मैं बात करूँ ए राशिद है, ये भी शायद खेलेगा नहीं, लेकिन एक एक बार डेमो के लिए मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। उसके बाद में एस शर्मा है और मयंक मार्कंडे है। उसके बाद में अगर मैं यहाँ से बात करूँ रिंकू सिंह है, वी अय्यर है, इनमें से कोई नहीं है खिलाड़ी। और उसके बाद में यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो ग्लेन फिलिप्स है या क्लासन है, क्लासन की नीचे बैटिंग आती है तो इसलिए ये हमारे काम का खिलाड़ी नहीं है। आप यहाँ पर देखिएगा कि इस मैच के अंदर ये चार तरह के चार खिलाड़ी हमने लिए हैं। अब इन चार खिलाड़ियों को क्यों लिए हैं पता है? क्योंकि ये कैप्टन और वाइस कैप्टन के दावेदार बनते हैं। ऐसे खिलाड़ी ऐसे क्यों बनते हैं, इनके अंदर क्या खासियत है और इन्हीं खिलाड़ियों को 22 में से इन्हीं चार खिलाड़ियों को क्यों चुना है कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देख लेते हैं कोई ऐसा खिलाड़ी न रह जाए जो जिसके अंदर काबिलियत है और हमने उस खिलाड़ी को ड्रॉप कर रखा है, नहीं तो फिर बहुत से सदस्य मैच होने के बाद में भी बोलते हैं इस खिलाड़ी का तो बताया नहीं है आपने। तो प्रत्येक खिलाड़ी का मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। ये छः खिलाड़ी हैं, इन छः खिलाड़ियों में से ही कोई एक खिलाड़ी कैप्टन की पारी खेल कर देगा। जो टीम पहले नंबर पर आएगी उस टीम के अंदर इन छः में से 90% चांस है कि कोई एक खिलाड़ी एज ए कैप्टन की भूमिका निभाएगा। इन खिलाड़ियों को क्यों लिया और इनके अंदर क्या खासियत है और इनमें से कौन सा खिलाड़ी इस मैच के अंदर कैप्टन की भूमिका, इस तरह के मैच के अंदर कैप्टन की भूमिका नहीं निभाएगा, तो वो कौन सा रहेगा, चलिए मैं वो भी यहाँ पर बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो ड्रॉप करने की बात है कि इस तरह के, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी हमने कम परसेंट वाले खिलाड़ी लिए, तो यहाँ पर मयंक मार्कंडे इस मैच के अंदर, इस तरह के मैच के अंदर ड्रॉप करना चाहिए। ये कैप्टन की पारी नहीं खेलेगा। हाँ ठीक है, एक दो विकेट आपको निकाल कर दे सकता है, लेकिन एज ए कैप्टन आपको दिखाई नहीं देने वाला है। क्यों नहीं देने वाला है? क्योंकि पिछले मैच में एज ए कैप्टन की परफॉर्मेंस की है, जब इसको 12% लोगों ने लिया था उस वक्त इसने एज ए कैप्टन की परफॉर्मेंस की थी। इस मैच के अंदर एज ए कैप्टन की परफॉर्मेंस ये नहीं करेगा। उसके बाद में अगर मैं बात करूं, देखिए रसल के सबसे ज़्यादा चांस बनते हैं यहाँ पर एज ए कैप्टन के। क्यों बनते हैं वो सुनिए। आप सभी जानते हैं नामी खिलाड़ी है, बड़ा खिलाड़ी है, और इस खिलाड़ी को आप देखेंगे यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। नब्बे परसेंट लोगों ने लिया उस दिन इसने 56 पॉइंट दिए, इक्यानवे परसेंट लोगों ने लिया उस दिन इसको इसने दो पॉइंट दिए, और फिर 74 परसेंट लोगों ने लिया तो उस दिन इसने पाँच पॉइंट दिए। आज कितने परसेंट है? आज यहाँ पर 35 परसेंट है। इसलिए इसके चांस बनते हैं कि आज ये इस मैच के अंदर आपको एज ए कैप्टन की भूमिका निभा कर दे, और जो पहले नंबर पर टीम है उस टीम के अंदर आंद्रे रसल न सिर्फ एक ऑलराउंडर बल्कि एज ए कैप्टन या एज ए वाइस कैप्टन आपको देखने को मिलेगा। इसी खिलाड़ी को अगर इस मैच के अंदर 60 परसेंट से ज़्यादा ले लेते हैं कोई भी डेडलाइन तक, तो फिर ये आपकी टीम के अंदर as a captain as a vice captain दिखाई नहीं देगा। उसके बाद में एम जेंसन है, ये खिलाड़ी देखिए, इस खिलाड़ी को हमने क्यों सिलेक्ट किया है, क्योंकि इसको भी 53 परसेंट लोगों ने लिया और आप जानते हैं कि इसमें जितनी काबिलियत है उतनी काबिलियत आंद्रे रसल और सुनील नारायण में है, तो ये इन इनके लेवल का खिलाड़ी है, ठीक है। इसलिए हमने दूसरा खिलाड़ी एम जेंसन है, लेकिन एम जेंसन से ज़्यादा इसके चांस हैं आंद्रे रसल के। गेंदबाजी के अंदर मैं आपको बताऊं किस तरह से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन का यहाँ पर कॉम्बिनेशन करना चाहिए। उमेश यादव नामी खिलाड़ी है, सिर्फ 9 परसेंट लोगों ने लिया है। डेडलाइन तक ज़्यादा से ज़्यादा 20-30 परसेंट लोग लेंगे और ये खिलाड़ी आपको एज ए कैप्टन की भूमिका निभाता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं कि उमेश यादव से भी ज़्यादा चांस अगर किसी खिलाड़ी के हैं तो वो इस खिलाड़ी के हैं। ये खिलाड़ी आपको ऐसे मैच के अंदर और ऐसी स्थिति के अंदर एज ए कैप्टन की पारी खेल कर दे सकता है। उसके बाद में तीसरा जो खिलाड़ी है वो ए राशिद है, अगर ये खिलाड़ी खेलता है। अब इसकी पहचान आपको क्या करनी है कि अगर अंडर तीस परसेंट लोग इस खिलाड़ी को लेते हैं तो आप ऐसे खिलाड़ी को अपनी टीम के अंदर एज ए कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। अब आप बड़े बड़े जो खिलाड़ी होते हैं, जो नामी खिलाड़ी हैं, जैसे वी चक्रवर्ती है, मैं यहाँ पर डेमो के लिए आपको दिखाता हूँ। वी चक्रवर्ती है, अब इस खिलाड़ी ने एज ए कैप्टन की पारी पहले से खेल चुका है। ये खिलाड़ी देखिए 18 परसेंट जिस दिन इसको लिया था अपनी टीम के अंदर लोगों ने एक सौ अट्ठावन पॉइंट दिए थे और एज ए कैप्टन की पारी खेली थी।
और जो जैसे 26-27% लोगों ने अपनी टीम के अंदर जिस खिलाड़ी को कैप्टन बना रखा था वो खिलाड़ी पूरी तरह से फ्लॉप रहा था। तो ये पहचान करनी होती है। पहचान कैसे करेंगे आप? जैसे यहाँ पर रसल का फॉर एग्जांपल आप देख लीजिएगा, बड़ा खिलाड़ी है और ये एक अकेला खिलाड़ी अपने दम के ऊपर पूरा गेम पलट सकता है। तो इसलिए ऐसे खिलाड़ी को आप देखिए कि कौन सा ऐसा खिलाड़ी है जो पूरा गेम पलट सकता है पर लोगों ने अपनी टीम के अंदर कम परसेंट लिया है। ऐसे खिलाड़ी को आप एज ए कैप्टन रखें, एज ए वाइस कैप्टन आपको अपनी टीम के अंदर रखना होता है। अब जैसे ड्रीम के ऊपर यहाँ पर डेढ़ करोड़ लोग हिस्सा लेते हैं, जो मेगा ग्रैंड लीग है, डेढ़ करोड़ लोग हिस्सा लेते हैं। उस टीम के अंदर आप कॉमन खिलाड़ियों के साथ जाकर पहले नंबर पर कभी नहीं आ सकते। मैं कहता हूँ बीस हज़ार रैंक पर भी नहीं आ सकती आपकी टीम अगर आप कॉमन खिलाड़ियों के साथ जाएंगे तो। ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनती है वो इसी चैनल के ऊपर वीडियो उपलब्ध है, उसकी वजह से हमारे सदस्य ग्रैंड लीग जीत भी रहे हैं। लेकिन ज़रूरी ये है कि आप Telegram चैनल के ऊपर जुड़िए ताकि आपको सीखने को मिले। और फैंटेसी के अंदर आप तभी जीतेंगे जब आप खुद अपने दिमाग से टीम बनाएंगे, और इसके लिए आपको सीखने की ज़रूरत है और सिखाता सिर्फ और सिर्फ Fantasy Loss Cover है। अब मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक और बता देता हूँ पैसे जीतने की। Dream11 के ऊपर आप तब जीतेंगे जब आपके 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस करेंगे। तो प्रत्येक मैच के अंदर, प्रत्येक आईपीएल के मैच के अंदर आपको एक फॉर्मूला आजमाना चाहिए कि 4 या 5 जो भी आप टीम बना रहे हैं ग्रैंड लीग के अंदर स्पेशली, वो आपने Dream11 की मेगा ग्रैंड लीग के अंदर लगा दिया। अब आपके अगर 11 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो आप ड्रीम के ऊपर पहले नंबर पर आ जाएंगे, नो डाउट। लेकिन अगर एक खिलाड़ी भी मिस हो गया तो आप आएंगे डेढ़ करोड़ लोगों में से पचास साठ सत्तर हज़ार रैंक पर आएंगे। वहाँ पर आपको कितना मिलेगा, हज़ार पाँच सौ या दो सौ। और आप ये भी जानते हैं कि 10 खिलाड़ी या 9 खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस करना ये 30 मैचों में 1-2 मैचों के अंदर ही होता है, और ये आप ये मौका मिस कर लेते हैं। तो ऐसे में भी आपको अगर लाखों रुपए चाहिए, 100-200 छोड़कर लाखों रुपए अगर चाहिए, तो मेरी ये बात मान लेना, आप लाइफ टाइम तक पैसा कमाओगे और महीने के 2-3 ग्रैंड लीग आप आसानी से जीतेंगे। कौन सा काम है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ से आपको Vision11 डाउनलोड करना है। अब बहुत से सदस्य बोलेंगे कि ये एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहा है, तो ऐसे सदस्य इस वीडियो को यहाँ पर बंद कर दीजिएगा, और जिनको ये लगता है कि हमें फ़ायदा होना चाहिए वे इस बात को यहाँ से समझिएगा। तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ से Vision11 को डाउनलोड करना है और रेफरल कोड यूज़ करना है realflc, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पर आपको हंड्रेड परसेंट बोनस मिलेगा। अब जो 4 या 5 टीमें आपने Dream11 की ग्रैंड लीग में लगाई है, सेम टीमों को कॉपी करना है, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग बनानी है, सेम टीमों को कॉपी कीजिए, Vision11 की ग्रैंड लीग के अंदर लगा दीजिए। यहाँ पर थर्टी नाइन रुपये की एंट्री है और फर्स्ट प्राइज यहाँ पर 9 लाख रुपये है, दूसरा 4 लाख रुपये है। तो अब आप यहाँ पर ये अपना थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि जो टीम 1.5 करोड़ लोगों में से दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार रैंक पर आ सकती है, वो टीम कुल एक लाख लोगों में से पहले नंबर पर क्यों नहीं आएगी। और यहाँ पर अगर आपके नौ खिलाड़ी भी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो भी आप पहले नंबर पर आ जाएंगे। और हमारे सदस्य इसी मेथड की वजह से लगातार ग्रैंड लीग जीत रहे हैं, जो कहना मान रहे हैं वे ग्रैंड लीग जीत रहे हैं। आप किसी ब्रांड के पीछे मत जाइए, आप अपना फ़ायदा देखिए। आपको ब्रांड सहारा नहीं देगा, आपको जो आपका पैसा आप कमा रहे हैं वो आपका सहारा बनेगा। तो इस मेथड से होगा ये कि अगर आपके ग्यारह खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो आप Dream11 पर जीत जाएंगे, और अगर एक दो खिलाड़ी की वजह से Dream11 पर मिस हो गए तो Vision11 पर जीत जाएंगे। तो इसलिए कहते हैं कि फैंटेसी का खेल जो है ये पूरी तरह से दिमाग के ऊपर निर्भर है, और जिसने ये दिमाग लगा लिया बंदे ने वो लगातार पैसे जीतेगा। इसी वजह से हमारे सदस्य लगातार पैसे जीत रहे हैं। जल्दी से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां से डाउनलोड कीजिए Vision11 को। रेफरल कोड डालना है REALFLC, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा। अब जिनको ये लगता है कि ये एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहा है तो मैं उनको यही बोलूँगा कि आप डाउनलोड मत कीजिए, और जो डाउनलोड करेंगे मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इसी आईपीएल के अंदर एक एक दो दो ग्रैंड लीग नौ नौ लाख रुपए आसानी से जीतेंगे। लेकिन अगर हाथ पर हाथ रख कर बैठे रहोगे तो ये आईपीएल भी निकल जाएगा और ड्रीम पर आप पहले नंबर पर भी नहीं आएंगे। और यहाँ फ़ायदा ये भी है, जैसे एक अप्रैल के बाद में तीस परसेंट टी डी एस कटने लग गया है Dream11 के ऊपर, तो यहाँ विज़न के ऊपर अगर आप खेलते हैं तो देखिए यहाँ पर एंट्री कितनी ज़्यादा कम है, तो हमारा पैसा कहाँ बच रहा है, Vision11 के ऊपर बच रहा है। तो अब हमें पैसा बचा कर खेलना चाहिए। और इस एप्लीकेशन के ऊपर जेन्युइन सदस्य खेलते हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन के ऊपर आर्टिफिशियल कॉन्टेस्ट बनते हैं जिसे शायद आप नहीं जानते। वहाँ आप अगर दो मैच जीत गए तो आने वाले तीन मैचों के अंदर जितनी मर्जी अच्छी टीम बना लेना, आप नहीं जीत पाओगे। और प्रत्येक मैच के अंदर आपके लिए पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे होता है। तो अगर आपके पास पैसा नहीं है तो भी आप अपनी स्किल को इम्प्रूव करने के लिए अपने एक दिमाग से टीम बना लीजिए और फ्री के कॉन्टेस्ट में लगा दीजिए, और अगर अच्छा कर गई तो आप पचास हज़ार रुपये फ्री में जीत जाएंगे। तो मेरा ये मानना है थोड़ा सा समझदारी से खेलें, थोड़ा सा अपना दिमाग का इस्तेमाल कीजिए, वहाँ खेलें जहाँ पर आपका फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि तीस परसेंट टी डी एस का नियम आने के बाद में इतना ज़्यादा ड्रीम के ऊपर फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो प्रत्येक मैच के अंदर आपको इसी तरह से कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करना है, और जो सदस्य इस तरह से कैप्टन एंड वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करेंगे, चार या पांच टीम ड्रीम पर लगाएंगे और वही चार पांच टीम विजन पर लगाएंगे, वे सदस्य इसी आईपीएल के अंदर ग्रैंड लीग जीतेंगे। अब अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और Telegram चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप सीखोगे नहीं तो आप जीतोगे नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much.